हेलो दोस्तों, welcome back to finance Jankari YouTube channel. मैं हूं अभिजीत और आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा HDFC Bank में नेट बैंकिंग को कैसे रजिस्टर कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप एक HDFC Bank का न्यू कस्टमर है तो अगर आप नेट बैंकिंग को यूज़ करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको HDFC Bank का नेट बैंकिंग में रजिस्टर करना पड़ता है। आज की वीडियो में मैं आपको कंप्लीट स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि आप HDFC Bank का नेट बैंकिंग में कैसे लॉगिन कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको भी जानना है कि HDFC Bank में नेट बैंकिंग को कैसे रजिस्टर करते हैं तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप इस वीडियो को लास्ट तक देखना, ताकि दोस्तों मैं सारे चीज़ें आपको अच्छे से समझा पाऊँ। दोस्तों, अगर आप banking, personal finance and investment related videos देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को नीचे सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों जो पास में बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर देना। चलिए दोस्तों, लेके चलता हूं मैं मेरा कंप्यूटर की स्क्रीन में और वहां पे मैं आपको सारे प्रोसेस अच्छे से बताता हूँ।
दोस्तों इस वीडियो में HDFC Bank का नेट बैंकिंग रजिस्ट्रेशन प्रोसेस दिखाने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि HDFC Bank का जो नेट बैंकिंग रजिस्ट्रेशन है ये चार तरह से आप कर सकते हैं। सबसे पहला वो है दोस्तों एटीएम। आप HDFC Bank का किसी भी एटीएम को विजिट कर सकते हैं और वहाँ पे आप अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं नेट बैंकिंग का। तो ये सारे स्टेप आपको फॉलो करना है। सबसे पहला स्टेप्स आपको एटीएम जाना है, उसके बाद आपका एटीएम का जो डेबिट कार्ड है और एटीएम पिन है, ये दोनों चीज़ें आपको डालना है। अगर आप एटीएम से विड्रॉ करते हैं तो ये कैसे डालना होता है आप सबको पता ही होगा दोस्तों। उसके बाद स्टेप थ्री, आपको वहाँ पे ऑप्शंस चूज़ करना है मेन स्क्रीन के अंदर, उसमें एक आधार करके ऑप्शंस होगा तो वो आधार ऑप्शंस आपको चूज़ करना है। उसके बाद step four, select net banking registration and click on confirm. वहाँ पे आपको नेट बैंकिंग रजिस्ट्रेशन का ऑप्शंस दिखेगा, आप उसको कन्फर्म कीजिए। उसके बाद दोस्तों आपका जो पिन है वो कुरियर हो जाएगा आपके एड्रेस पे, मतलब जो आपका रजिस्टर्ड एड्रेस है उस पर कुरियर हो जाएगा। लेकिन ये जो दोस्तों प्रोसेस है ये बहुत लेंदी प्रोसेस है और इसमें आपको बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है पिन पाने में। लेकिन मैं आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ इंस्टेंट प्रोसेस, जिससे दोस्तों आप ऑनलाइन में सिर्फ दो मिनट के अंदर आप अपना HDFC Bank का नेट बैंकिंग रजिस्ट्रेशन को कंप्लीट कर सकते हैं। वो भी बताऊंगा दोस्तों, प्लीज़ आप इस वीडियो को लास्ट तक देखना। लेकिन उससे पहले मैं जो जो तरीका है दोस्तों HDFC Bank का नेट बैंकिंग रजिस्ट्रेशन करने के लिए वो सारे बता देता हूँ। उसके बाद मैं आपको स्टेप बाय स्टेप मैं बताऊंगा कि ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कैसे करते हैं सिर्फ दो मिनट के अंदर। दोस्तों उसके बाद आते हैं ऑनलाइन प्रोसेस, जो कि मैं इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। उसके बाद दोस्तों फ़ोन बैंकिंग, यानी आप जो HDFC Bank का phone banking customer care number है उसमें आप कॉल कर सकते हैं, अपना कस्टमर आईडी दे सकते हैं और रिक्वेस्ट कर सकते हैं दोस्तों आई पिन के लिए, यानी जो इंटरनेट बैंकिंग पिन होता है उसके लिए। लेकिन इसमें भी बहुत ज़्यादा लेंदी टाइम लग जाता है क्योंकि इसका भी जो आई पिन है ये आपकी जो एड्रेस है उस एड्रेस में कुरियर होता है, तो ये भी बहुत ज़्यादा लेंदी प्रोसेस है। दोस्तों सबसे लास्ट ऑप्शन है HDFC Bank branch. आप दोस्तों HDFC Bank का कोई भी ब्रांच विजिट कर सकते हैं और वहाँ पे आपको डाउनलोड करना है एक नेट बैंकिंग रजिस्ट्रेशन फॉर्म। आप खुद प्रिंट करके भी ले जा सकते हैं, अदरवाइज दोस्तों आपको बैंक से ये फॉर्म मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपका जो नेट बैंकिंग रजिस्ट्रेशन फॉर्म है वो आपको अच्छे से अपना डिटेल्स के साथ फिलअप करना है। उसके बाद आपको ये सबमिट करना है ब्रांच में। और दोस्तों ये जो पिन है ये आपके कुरियर में किया जाता है, मतलब कुरियर के थ्रू आपके एड्रेस में भेजा जाता है। ये भी बहुत ज़्यादा लेंथी प्रोसेस है। तो सबसे इजी और दोस्तों सबसे अच्छा प्रोसेस है ऑनलाइन प्रोसेस। चलिए इसका भी मैं स्टेप में आपको सबसे पहले बता देता हूँ, उसके बाद मैं आपको लाइव डेमो करके दिखाता हूँ कि कैसे आप अपना HDFC Bank का नेट बैंकिंग रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप ऑनलाइन अपना रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं नेट बैंकिंग के लिए तो सबसे पहले आपके पास अपना कस्टमर आईडी होना चाहिए। दोस्तों कस्टमर आईडी कैसे मिलेगा? आपने अगर अकाउंट ओपन किया तो वहाँ पे आपका जो दोस्तों अकाउंट नंबर है जहाँ पे शो होता है, मतलब जो पासबुक में, वहाँ पे आपको कस्टमर आईडी दिखेगा। अदरवाइज दोस्तों आप फोन बैंकिंग जो नंबर है उसमें कॉल करके अपना कस्टमर आईडी पूछ सकते हैं, या आप ब्रांच में जाके भी कस्टमर आईडी पूछ सकते हैं। लेकिन दोस्तों आप जैसे अपना जो पासबुक है उसके ऊपर देखोगे तो वहाँ पे आपको कस्टमर आईडी मिल जाएगा हंड्रेड परसेंट श्योर। उसके बाद आपको स्टेप टू में क्या करना है, आपका जो रजिस्टर्ड मोबाइल है नंबर है उसमें ओटीपी आना चाहिए, यानी दोस्तों जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर आपने दिया था बैंक में वो आपके पास एक्टिव होना चाहिए, क्योंकि दोस्तों थर्ड स्टेप में वहाँ पे आपके पास एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी रिसीव होने के बाद ही आप अपना डेबिट कार्ड का जो डिटेल्स है वो आपको डालना होता है। उसके बाद आप अपना आई पिन जो है वो खुद सेट कर सकते हो। मतलब ये इंस्टेंट ऑनलाइन प्रोसेस है, इसमें आपको कोई भी टाइम नहीं लगता, सिर्फ दो मिनट के अंदर हो जाता है। मैं आपको दिखाऊंगा अभी। उसके बाद दोस्तों आप अपना नेट बैंकिंग को ईजिली यूज़ कर सकते हैं और इसका जो न्यू पिन है वो भी आप सेट कर सकते हैं। चलिए दोस्तों अभी हम देख लेते हैं लाइव डेमो कि आप ऑनलाइन कैसे अपना HDFC net banking का रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। दोस्तों HDFC Bank का नेट बैंकिंग रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको इस लिंक पे आना होगा। ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। अदरवाइज दोस्तों आप गूगल पे भी डायरेक्ट टाइप कर सकते हैं HDFC bank net banking registration, तो वहां से भी आपको ये लिंक मिल जाएगा। आप जैसे ही दोस्तों इस लिंक पे क्लिक करेंगे उसके बाद आपको एक नीचे ऑप्शन दिखेगा दोस्तों, register for net banking by generating a OTP, यानी वन टाइम पासवर्ड। तो इस लिंक पे आपको क्लिक करना है। आप जैसे इस लिंक पे क्लिक करेंगे तो जैसे मैंने आपको पहले ही बताया दोस्तों यहाँ पे कि आपके पास अपना जो कस्टमर आईडी है वो होना चाहिए। तो इसमें दोस्तों आपको जो अपना जो कस्टमर आईडी है वो आपको यहाँ पे डालना है। चलिए दोस्तों मैं मेरा कस्टमर आईडी डाल देता हूँ, फिर आगे की प्रोसेस मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों जैसे कि देख सकते हैं मैं मेरा HDFC Bank का जो कस्टमर आईडी है उसको मैंने डाल दिया। उसके बाद आपको गो बटन पे क्लिक करना है। अब जैसे गो बटन पे क्लिक करेंगे तो आपके ऊपर में दिखेगा आपका जो यूज़र आईडी यानी जो कस्टमर आईडी है वो यहाँ पे शो होगा और उसके नीचे आपके एक कैप्चा आएगा, वो आपको यहाँ पे फिल करना है। चलिए मैं कैप्चा को भी एंटर कर देता हूँ। दोस्तों जैसे कि देख सकते हैं मैं यहाँ पे कैप्चा भी एंटर कर चुका हूँ। कैप्चा एंटर करने के बाद आपको कंटिन्यू बटन पे क्लिक करना है। दोस्तों आप जैसे ही कंटिन्यू बटन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने आपका जो डेबिट कार्ड का डिटेल्स है वो पूछा जाएगा। मेरा यहाँ पे इसलिए नहीं पूछ रहा क्योंकि दोस्तों मेरा जो नेट बैंकिंग है वो मैंने ऑलरेडी रजिस्टर कर रखा है नेट बैंकिंग, तो इसलिए दोस्तों मेरा यहाँ पे नहीं आ रहा। लेकिन आप जैसे इस स्टेप पे आएंगे तो आपके सामने आएगा आपका डेबिट कार्ड का जो डिटेल्स है वो आपको यहाँ पे डालने के लिए कहा जाएगा। उसके बाद आप अपना जो I pin है उसको सेट कर सकते हैं और दोस्तों उस I pin से आप HDFC Bank का जो मोबाइल बैंकिंग ऐप है उसको भी लॉगिन कर सकते हैं। अदरवाइज दोस्तों आप HDFC Bank का दोस्तों जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसमें आके दोस्तों आप नेट बैंकिंग यहाँ से लॉगिन भी कर सकते हैं। चलिए दोस्तों मैं एक बार आपको नेट बैंकिंग लॉगिन करके भी दिखा देता हूँ कि आपको रजिस्टर करने के बाद लॉगिन कैसे करना है। दोस्तों आपको HDFC Bank का ऑफिशियल वेबसाइट पे आने के बाद साइड में एक यहाँ पे आपको बटन दिख जाएगा लॉगिन का, तो उसमें आपको क्लिक करना है। पर्सनल लॉगिन ऑप्शन पे आना है। सबसे पहला जो ऑप्शन है नेट बैंकिंग, इसमें आपको क्लिक करना है। उसके बाद लॉगिन बटन पे क्लिक करना है।
उसके बाद दोस्तों फिर से आपको continue to net banking button पर क्लिक करना है। और आप जैसे continue to net banking button पे क्लिक करेंगे तो सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पे अपना यूज़र आईडी या कस्टमर आईडी डालना होता है। एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ दोस्तों, जो HDFC bank का कस्टमर आईडी होता है ये एक सबसे पहला तो एक नंबर से आता है जो कि डिफ़ॉल्ट होता है। आप चाहो तो अपना कस्टमर आईडी को चेंज भी कर सकते हैं। चलिए दोस्तों जैसे कि देख सकते हैं मैं यहाँ पे मेरा कस्टमर आईडी डाल दिया। उसके बाद आपको कंटिन्यू बटन पे क्लिक करना है। कंटिन्यू बटन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे अपना जो आई पिन यानी अपने दोस्तों रजिस्ट्रेशन करने के टाइम जो यहाँ पे अपने आई पिन चूज़ किया था, यानी दोस्तों इंटरनेट बैंकिंग पिन या पासवर्ड जो भी आप कह लो, वो आपको यहाँ पे डालना है। जैसे दोस्तों मेरा ऑलरेडी रजिस्टर्ड है तो चलिए मैं यहाँ पे डाल के आपको लॉगिन करके दिखाता हूँ। तो दोस्तों जैसे कि देख सकते हैं मैं यहाँ पे मेरा कस्टमर आईडी और आई पिन दोनों डाल दिया हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पे लॉगिन बटन पे क्लिक करना है। और दोस्तों आप जैसे ही लॉगिन बटन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने आपका जो नेट बैंकिंग है वो पोर्टल ओपन हो जाएगा। <clears throat> दोस्तों HDFC bank का जो नेट बैंकिंग पोर्टल है वो कुछ इस तरह से दिखता है। इसमें दोस्तों बहुत सारे चीज़ें जो आप खुद से चेंज कर सकते हैं और बहुत सारे ऐसी फैसिलिटीज़ है जो आप HDFC bank का नेट बैंकिंग के थ्रू कर सकते हैं। जैसे दोस्तों फंड ट्रांसफर, आप अपना बिल पेमेंट कर सकते हैं, रिचार्ज कर सकते हैं, आप अपना क्रेडिट कार्ड को भी यहाँ से मैनेज कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे अगर आपको कुछ इंक्वायरी करना है तो आप यहाँ से इंक्वायरी भी कर सकते हैं, जैसे अपना अकाउंट का स्टेटमेंट आप निकल सकते हैं। उसके बाद अगर आपने कोई फिक्स डिपॉजिट यानी एफडी करा रखा उसका समरी चेक कर सकते हैं। रिकरिंग डिपॉजिट का भी समरी चेक कर सकते हैं। अगर आपने किसी चेक दोस्तों विड्रॉल के लिए या कोई भी अलग रीज़न के लिए दे रखा है तो आप चेक का स्टेटस भी यहाँ से चेक कर सकते हैं। आप अपना टैक्स डिडक्शन कितना हुआ वो भी यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। अगर आपको कोई चीज़ें यहाँ पे रिक्वेस्ट करना, मान के चलिए कोई कुछ चीज़ आपको अप्लाई करना है इंस्टेंट घर बैठे, तो आपको ब्रांच जाने की ज़रूरत नहीं है। आप यहाँ से दोस्तों अपना जो जीएसटी नंबर अगर आप ऐड करना चाहते हैं अपना अकाउंट से, तो आप ऑनलाइन से ही दोस्तों घर बैठे बैठे अपना जीएसटी नंबर भी HDFC bank का नेट बैंकिंग पोर्टल के साथ लिंक कर सकते हैं। उसके बाद आप अपना सिबिल स्कोर अगर आप चेक करना चाहते हैं, क्रेडिट स्कोर, अगर आपको नहीं पता कि सिबिल स्कोर और क्रेडिट स्कोर क्या होता है तो ऊपर में आपको आई बटन में वीडियो मिल जाएगा, तो आप वहाँ से चेक कर लीजिए। अगर आपको लगता है कि आपका जो केवाईसी डिटेल्स है वो सही नहीं है तो आप कॉन्फर्म केवाईसी डिटेल्स में आके यहाँ से अपना जो केवाईसी डिटेल्स है उसको कॉन्फर्म कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों अगर आप किसी चेक का पेमेंट को स्टॉप करना चाहते हैं वो भी दोस्तों आप घर बैठे बैठे कर सकते हैं। मैंने ऑलरेडी दोस्तों चेक पेमेंट को कैसे स्टॉप करते हैं इसके ऊपर वीडियो बना रखा है, तो ये भी आपको ऊपर में I card में मिल जाएगा, तो आप ये वीडियो को जरूर चेक कर लेना। उसके बाद दोस्तों अगर आपका जो चेकबुक है वो मान के चले कि ख़त्म हो गया तो आप ऑनलाइन चेकबुक के लिए अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ आप अपना पैन नंबर भी यहाँ से अपडेट कर सकते हैं। ईमेल में दोस्तों जो स्टेटमेंट आता है उसका रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। बहुत सारे चीज़ें हैं दोस्तों जो आप HDFC bank का नेट बैंकिंग के थ्रू कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि आप अपना जो कस्टमर आईडी आप उसको चेंज करें तो वो कैसे चेंज कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप अपना कस्टमर आईडी को चेंज करना चाहते हैं तो कस्टमर आईडी अगर आप अपने नाम से रखना चाहते हैं, जैसे दोस्तों आपको दिखाता हूँ, तो आपको ऊपर में एक ऑप्शन दिखेगा पर्सनलाइज्ड यूज़र आईडी, इसमें आपको क्लिक करना है। आप जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपका जो न्यू यूज़र आईडी है, यानी जो आप जिसको क्रिएट करना चाहते हो, जिस नाम से जैसे आप रखना चाहते हो अपना यूज़र आईडी उसको रख सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे दोस्तों मेरा नाम सिलेक्ट करके रखा हूँ, तो ऐसे आप भी दोस्तों आपका जो यूज़र आईडी है उसको आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं।
साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको लगता है कि आपका जो HDFC bank का नेट बैंकिंग है उसका पासवर्ड कोई जान गया या कोई आपके अकाउंट में दोस्तों मिसयूज हो सकता है, तो आप यहाँ से आके दोस्तों चेंज भी कर सकते हैं अपने पासवर्ड को। और दोस्तों अगर आपको अपना कोई भी डिटेल्स अपडेट करना है तो आप कॉन्टैक्ट डिटेल्स भी यहाँ से अपडेट कर सकते हैं, ठीक है। तो बहुत सिंपल सा प्रोसेस है दोस्तों, इस प्रोसेस को फॉलो करके आप भी अपना HDFC bank का नेट बैंकिंग को रजिस्टर कर सकते हैं।
सो, दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको पता चल गया होगा कि HDFC bank में नेट बैंकिंग को कैसे रजिस्टर करते हैं। दोस्तों अगर आपको इसके रिलेटेड कोई भी क्वेरीज या दोस्तों आपके मन में कोई भी क्वेश्चन है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करता हूं। और दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो एक लाइक कर देना, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है आप सबके लिए ऐसे अच्छे अच्छे वीडियो बनाने के लिए। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो banking, personal finance and investment related videos देखने के लिए हमारे चैनल को अभी कभी सब्सक्राइब करें और पास में दोस्तों जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर देना। चलिए दोस्तों मिलते हैं आप सबके साथ नया और एक फ्रेश वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।